नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ जीव विज्ञान चैप्टर सोलह पर्यावरण के मुद्दे पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, घरेलू वाहित मल के विभिन्न घटक क्या हैं? वाहित मल के नदी में विसर्जन से होने वाले प्रभावों की चर्चा करें। उत्तर, घरेलू वाहित मल मुख्य रूप से जैव निम्नीकरणीय कार्बनिक पदार्थ होते हैं जिसका अपघटन आसानी से होता है। इसका परिणाम सुपोषण होता है। घरेलू वाहित मल के विभिन्न घटक निम्नलिखित हैं। नंबर एक, निम्न लंबित ठोस जैसे बालू, गाद और चिकनी मिट्टी। नंबर दो, कोलाइडी पदार्थ जैसे मल पदार्थ, जीवाणु, वस्त्र और कागज के रेशे। नंबर तीन, विलीन पदार्थ जैसे पोषक पदार्थ, nitrate, ammonia, phosphate, sodium, calcium आदि। वाहित मल के नदी में विसर्जन से होने वाले प्रभाव इस प्रकार हैं। नंबर एक, अभिवाही जलाशय में जैव पदार्थों के जैव निम्नीकरणीय से जुड़े सूक्ष्म जीव ऑक्सीजन की काफ़ी मात्रा का उपयोग करते हैं। वाहित मल विसर्जन स्थल पर भी अनुप्रवाह जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा में तेजी से गिरावट आती है और इसके कारण मछलियां तथा जलीय जीवों की मृत्यु दर में वृद्धि हो जाती है। नंबर दो, जलाशयों में काफ़ी मात्रा में पोषकों की उपस्थिति के कारण प्लवकीय सैलाब की अतिशय वृद्धि होती है। इसे सैलाब प्रस्फुटन कहा जाता है। सैलाब प्रस्फुटन के कारण जल की गुणवत्ता घट जाती है और मछलियाँ मर जाती हैं। कुछ प्रस्फुटनकारी सैलाब मनुष्य और जानवरों के लिए अत्यधिक विषैले होते हैं। नंबर तीन, वाटर हाइसिंथ हाइसिंथ पादप जो विश्व के सबसे अधिक समस्या उत्पन्न करने वाले जलीय खरपतवार हैं और उन्हें बंगाल का आतंक भी कहा जाता है। पादप सुपोषी जलाशयों में काफ़ी वृद्धि कर करते हैं और इसकी परितंत्रीय गति को असंतुलित कर देते हैं। नंबर चार, हमारे घरों के साथ साथ अस्पतालों में अस्पतालों के वाहित मल में बहुत से अवांछित रोगजनक सूक्ष्म जीव हो सकते हैं और उचित उपचार के बिना इसके जल में विसर्जित करने से गंभीर रोग जैसे पेचिश, टाइफाइड, पीलिया, हैजा आदि हो सकते हैं। प्रश्न नंबर दो, आप अपने घर, विद्यालय या अपने अन्य स्थानों के भ्रमण के दौरान जो अवशिष्ट उत्पन्न करते हैं उनकी सूची बनाएं। क्या आप उन्हें आसानी से कम कर सकते हैं? कौन से ऐसे अवशिष्ट हैं जिनको कम करना कठिन या असंभव होगा? उत्तर, अवशिष्टों की सूची इस प्रकार है। नंबर एक, कागज, कपड़ा, पॉलीथीन बैग। नंबर दो, डिस्पोजेबल।
क्रॉकरी। नंबर तीन, एल्युमिनियम पन्नी, टीन का डिब्बा। नंबर चार, सीसा। अपशिष्ट जिन्हें कम किया जा सकता है। नंबर एक, कागज़। नंबर दो, कपड़ा। अपशिष्ट जिन्हें कम नहीं किया जा सकता है। नंबर एक, एल्युमिनियम पन्नी, टीन का डब्बा। नंबर दो, डिस्पोजेबल क्रॉकरी। नंबर तीन, पॉलीथीन बैग। नंबर चार, सीसा। प्रश्न नंबर तीन, वैश्विक उष्णता में वृद्धि के कारणों और प्रभावों की चर्चा करें। वैश्विक उष्णता वृद्धि को नियंत्रित करने वाले उपाय क्या हैं? उत्तर, वैश्वीकरण। वैश्विक उष्णता में वृद्धि के कारण ग्रीन हाउस गैसों के स्तर में वृद्धि के कारण पृथ्वी की सतह का ताप काफ़ी बढ़ जाता है। इसके कारण विश्वव्यापी उष्णता होती है। गत शब्द सप्तावधि में पृथ्वी के तापमान में ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दशमलव छः डिग्री सेल्सियस वृद्धि हुई है। इससे, इसमें से अधिकतर वृद्धि पिछले तीन दशकों में ही हुई है। एक सुझाव के अनुसार सन 2100 तक विश्व का तापमान एक दशमलव चालीस माइनस पाँच दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस बढ़ सकता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि तापमान में इस वृद्धि से पर्यावरण में हानिकारक परिवर्तन होते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप विचित्र जलवायु परिवर्तन होते हैं। इसके फलस्वरूप ध्रुवीय हिम टोपियों और अन्य जगहों जैसे हिमालय की हिम चोटियों का पिघलना बढ़ जाता है। कई वर्षों बाद इससे समुद्र तल का स्तर बढ़ेगा, जो कई समुद्री तटीय क्षेत्रों को जलमग्न कर देगा। वैश्विक उष्णता के निम्नलिखित प्रभाव हो सकते हैं। नंबर एक, अन्य उत्पादन कम होना। नंबर दो, भारत में होने वाली मौसमी वर्षा पूर्ण रूप से बंद हो सकती है। नंबर तीन, मरु मरुभूमि का क्षेत्र बढ़ सकता है। नंबर चार, एक तिहाई वैश्विक वन समाप्त हो सकते हैं। नंबर पाँच, भीषण आंधी, चक्रवात तथा बाढ़ की संभावना बढ़ जाएगी। नंबर छः, दो हज़ार पचास ईस्वी तक एक मिलियन से अधिक पादपों एवं जंतुओं की जातियाँ समाप्त हो जाएँगी। वैश्विक उष्णता को निम्नलिखित उपायों द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है। नंबर एक, जीवाश्म ईंधन के प्रयोग को कम करना। नंबर दो, ऊर्जा दक्षता में सुधार करना। नंबर तीन, वनोन्मूलन वनोन्मूलन को कम करना। नंबर चार, मनुष्य की बढ़ती हुई जनसंख्या को कम करना। नंबर पाँच, जानवरों की विलुप्त हो रही प्रजातियों को संरक्षित करना। नंबर छः, वनों का विस्तार करना। नंबर सात, वृक्षारोपण को बढ़ावा देना। प्रश्न नंबर चार, कॉलम अ और ब में दिए गए मंदों का मिलान करें। कॉलम अ, कॉलम ब। नंबर एक, क, उत्प्रेरक परिवर्तक। ख, स्थिर वैद्युत अवक्षेपित्र। ग, कड़मफ, घ लैंडफिल। कालम ब, नंबर एक खड़कीय पदार्थ, नंबर दो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड, नंबर तीन उच्च शोर स्तर, नंबर चार ठोस अपशिष्ट। उत्तर क दो, ख एक, ग तीन, घ चार। प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित पर आलोचनात्मक टिप्पणी लिखे। नंबर एक सुपोषण, नंबर दो जैव आवर्धन, नंबर तीन भौमजल भूजल का अवक्षय और इसकी पुनः पूर्ति के तरीके। उत्तर नंबर एक सुपोषण अकार्बनिक फास्फेट एवं नाइट्रेट के जलाशयों में एकत्र होने की क्रिया को सुपोषण कहते हैं। सुपोषण झील का प्राकृतिक काल प्रभावन दर्शाता है, यानी झील अधिक उम्र की हो जाती है। यह इसके जल की जैव समृद्धि के कारण होती है। तरुण झील का जल शीतल और स्वच्छ होता है। समय के साथ साथ इसमें सरिता के जल के साथ पोषक तत्व जैसे नाइट्रोजन और फास्फोरस आते रहते हैं, जिसके कारण जलीय जीवों में वृद्धि होती रहती है। जैसे जैसे झील की उर्वरता बढ़ती है, वैसे वैसे पादप और प्राणी बढ़ते बढ़ने लगते हैं। जीवों की मृत्यु होने पर कार्बनिक अवशेष झील के तल में बैठने लगते हैं। सैकड़ों वर्षों में इसमें जैसे जैसे सिल्ट एवं जैव मलबे का ढेर लगता है, वैसे वैसे झील उथली और गर्म होती जाती है। उथली झील में कच्छ पादप उग्र उग जा उग आते हैं और मूल झील बेसिन उनसे मर जाता है। मनुष्य के क्रियाकलापों के कारण सुपोषण की क्रिया में तेजी आती है। इस प्रक्रिया को त्वरित सुपोषण कहते हैं। इस प्रकार झील वास्तव में घुटकर घुटकर मर जाती है और अंत में यह भूमि में परिवर्तित हो जाती है। नंबर दो, जैव अपरदन। जैव अपरदन का तात्पर्य है क्रमिक पोषण स्तर पर अविषाक्त की सांद्रता में वृद्धि का होना। इसका कारण है जीव द्वारा संग्रहित अविषालु पदार्थ उपापचयित या उत्सर्जित नहीं हो सकता और इस प्रकार यह अगले उपचार पोषण स्तर पर पहुँच जाता है। यह पदार्थ खाद्य श्रृंखला के विभिन्न पोषी स्तरों के जीवों में धीरे धीरे संचित होते रहते हैं। खाद्य श्रृंखला में इन्हें सबसे पहले पौधों द्वारा प्राप्त किया जाता है। पौधों से इस पदार्थों को उपभोक्ताओं द्वारा प्राप्त किया जाता है। उद्योगों के अपशिष्ट जल में प्राय विद्यमान कुछ विषैले पदार्थों में जलीय खाद्य श्रृंखला जैव आवर्धन कर सकते हैं। यह परिघटना पारा एवं डीडीटी के लिए सुविदित है। क्रमिक पोषण स्तरों पर डीडीटी की सांद्रता बढ़ जाती है। यदि जल में यह सांद्रता जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन पीपीबी से आरंभ होती है तो अंत में जैव आवर्धन के द्वारा मत्स्य भी पक्षियों में बढ़कर 25 ppm हो जाती है। पक्षियों में डीडीटी की उच्च सांद्रता कैल्शियम उपापचयन को नुकसान पहुंचाती है, जिसके कारण अंडकवच पतला हो जाता है और यह समय से पहले फट जाता है, जिसके कारण पक्षी समष्टि की संख्या में कमी हो जाती है। नंबर तीन, भूमि जल का अवक्षय और इसकी पुनः पूर्ति के तरीके। भूमिगत जल पीने के लिए अधिक शुद्ध एवं सुरक्षित है। औद्योगिक शहरों में भूमिगत जल प्रदूषित होता जा रहा है। अपशिष्ट तथा औद्योगिक अपशिष्ट बहाव पानी बहाव ज़मीन पर बहता रहता है, जो कि भूमिगत जल प्रदूषण के साधारण स्रोत हैं। उर्वरक तथा पीड़कनाशी जिसका उपयोग खेतों में किया जाता है भी किया जाता है भी प्रदूषण का कार्य करते हैं। यह वर्षा जल के साथ निकट के जलाशयों में एवं अंततः भौम जल में मिल जाते हैं। अस्वीकृत कूड़े के ढेर, सेप्टिक टंकी एवं सीवेज गड्ढे से सीवेज के रिसने के कारण भी भूमिगत जल प्रदूषण होता है। वाही वाहित मल जल एवं औद्योगिक अपशिष्टों को जलाशयों में छोड़ने से पहले उपचारित उपचारित करना चाहिए, जिससे भूमिगत जल प्रदूषण होने से बच सकता है। प्रश्न नंबर छः, अंडा अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र क्यों बनते हैं? पराबैंगनी विकिरण के बढ़ने से हमारे ऊपर किस प्रकार प्रभाव पड़ेंगे? उत्तर, हालाँकि ओजोन अवक्षेप अवक्षय व्यापक रूप से होता है, लेकिन इसका असर अंटार्कटिक क्षेत्र में खासकर देखा गया है। यहाँ जगह जगह पर ओजोन परत में इतनी कमी पड़ जाती है कि छिद्र को आभास होने लगता है और इसे ओजोन छिद्र की संज्ञा दी जाती है। कुछ सुगंधियाँ, झागदार शेविंग क्रीम, कीटनाशी, गंधहारक आदि डिब्बों में आते हैं और फुहारा या झाग के रूप में निकलते हैं। इन्हें एरोसोल कहते हैं। इनके उपयोग से वाष्पशील सीएफसी वायुमंडल में पहुंचकर ओजोन स्तर को नष्ट करते हैं। सीएफसी का व्यापक उपयोग एयर कंडीशनरों, रेफ्रिजरेटरों, शीतलकों, जेट इंजनों, अग्निशामक उपकरणों, गद्देदार फोम आदि में होता है। ज्वालामुखी, रासायनिक उर्वरक, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सवाना तथा अन्य वन वृक्षों के जलने से ओजोन की परत को क्षति होती है। फ्रीऑन सबसे अधिक घातक क्लोरो फ्लोरोकार्बन है, जो ओजोन से प्रक्रिया कर उसका अवक्षय करता है। पराबैंगनी वी की अपेक्षा छोटे तरंगदैर्ध्य युक्त पराबैंगनी विकिरण पृथ्वी से पृथ्वी के वायुमंडल द्वारा लगभग पूरा का पूरा अवशोषित हो जाता है। बशर्ते कि ओजोन स्तर ज्यों का त्यों रहे, लेकिन पराबैंगनी वी डीएनए को क्षतिग्रस्त करता है और उत्परिवर्तन को बढ़ाता है। इसके कारण त्वचा में बुढ़ापे के लक्षण दिखते हैं। इससे विभिन्न प्रकार के त्वचा कैंसर हो सकते हैं। इससे हमारी आँखों में कॉर्निया का शोथ हो जाता है, जिसे हेम आर्द्रता, मोतियाबिंद आदि कहा जाता है। प्रश्न नंबर सात, वनों के संरक्षण और सुरक्षा से महिलाओं और समुदायों की भूमिका की चर्चा करें। उत्तर, भारत में वन संरक्षण एक लंबा इतिहास है। जोधपुर राजस्थान के राजा ने 1731 ईस्वी में अपने महल के निर्माण के लिए वृक्षों को काटने का आदेश दिया था। जिस वन क्षेत्र वन क्षेत्र के वृक्षों को काटना था, अब उसके आसपास कुछ बिश्नोई परिवार रहते थे। इस परिवार की अमृता नामक महिला ने राजा के आदेश का विरोध किया एवं वृक्ष से चिपक कर खड़ी हो गई। उसका कहना था कि वृक्ष हमारी जान है, उसके बिना हमारा ज़िंदा रहना असंभव है। इसे काटने के लिए पहले आपको हमें काटना होगा। राजा के लोगों ने पेड़ के साथ साथ महिला एवं महिला एवं उसके साथ उनकी तीन बेटियाँ तथा बिश्नोई परिवार के सैकड़ों लोगों को वृक्ष के साथ कटवा दिया। भारत सरकार ने इस साहसी महिला जिसने पर्यावरण की रक्षा के लिए अपने प्राणों की बलि दे दी बलि दे दी के सम्मान में अमृता देवी बिश्नोई वन जीव संरक्षण पुरस्कार देना हाल में शुरू किया है। चिपको आंदोलन के प्रवर्धक डॉक्टर सुंदरलाल बहुगुणा के नाम से ही वन संरक्षण की संवेदना होने लगती है। उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में हिमालय के गढ़वाल में जब ठेकेदारों द्वारा वृक्षों को काटने की प्रक्रिया आरंभ हुई तो इसे बचाने के लिए स्थानीय महिलाओं ने अदम्य साहस का परिचय दिया। वह वृक्षों से चिपकी रही एवं वृक्षों को काटे जाने से रोकने में सफल रही। इसी प्रयास ने आंदोलन का रूप ले लिया एवं चिपको आंदोलन के रूप में विश्वविख्यात हुआ। प्रश्न नंबर आठ, पर्यावरणीय प्रदूषण को रोकने के लिए एक व्यक्ति के रूप में आप क्या उपाय करेंगे? उत्तर, पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए हम एक व्यक्ति के रूप में निम्नलिखित उपाय करेंगे। नंबर एक, सीता सीसा रहित एवं सल्फर रहित पेट्रोल के उद्योग के साथ साथ इंजन से कम से कम धुआँ उत्सर्जित हो, इस पर ध्यान रखेंगे। नंबर दो, बिजली या बैटरी से सं, बैटरी से चालित वाहनों का प्रयोग पर बल देंगे। नंबर तीन, उद्योग की उद्योगों की चिमनी हवा में काफ़ी ऊपर हो एवं इससे फिल्टर लगा होना चाहिए। इस संदर्भ में लोगों के माध्यम से प्रयास करेंगे। नंबर चार, उद्योग एवं परिकरणशालाओं को आबादी से दूर स्थापित करवाने का प्रयास करेंगे। नंबर पाँच, वनरोपण के प्रति लोगों को जागरूक एवं प्रोत्साहित करेंगे। नंबर छः, प्रदूषण से होने वाली बीमारियों तथा हानिकारक प्रभावों के बारे में आम लोगों को जानकारी देंगे। नंबर सात, जीवाश्म ईंधनों का प्रयोग कम से कम करेंगे। नंबर आठ, जनसंख्या वृद्धि से होने वाले दुष्प्रभावों के बारे में लोगों को बताएँगे। नंबर नौ, धूमपान से होने वाली हानियों के बारे में लोगों को सलाह देंगे। नंबर दस, मोटर वाहन चलाने समय हार्न का प्रयोग कम से कम हो, इस बात का ध्यान रखेंगे। नंबर ग्यारह, रेडियो, टीवी, म्यूजिक सिस्टम आदि का प्रयोग करते समय इस बात का ध्यान रखेंगे कि आवाज़ बहुत धीमी हो। प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित के बारे में संक्षेप में चर्चा करें। क, रेडियो सक्रिय अपशिष्ट। ख, पुराने बेकार जहाज और ई अपशिष्ट। ग, नगरपालिका के ठोस अपशिष्ट। उत्तर क, रेडियो सक्रिय अपशिष्ट। न्यूक्लियर रिएक्टर से निकलने वाला विकिरण जीवों के लिए बेहद नुकसानदेह होता है, क्योंकि इसके कारण अति उच्च दर से विकिरण उत्सर्जित होने में होते हैं। न्यूक्लियर अपशिष्ट विकिरण की ज़्यादा मात्रा घातक यानी जानलेवा होती है, लेकिन कम मात्रा कई प्रकार उत्पन्न करती है। इस, इसका सबसे अधिक बार बार होने वाला विकास विकार कैंसर है, इसलिए न्यूक्लियर अपशिष्ट अत्यंत प्रभावकारी प्रदूषण है। रेडियो सक्रिय अपशिष्ट का भंडारण कवचित पात्रों में चट्टानों के लिए लगभग 500 मीटर की गहराई में पृथ्वी में गाड़कर करना चाहिए। नाभिकीय संयंत्रों से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थों जिनमें विकिरण कम हो उसे सीवरेज में छोड़ा जा सकता है। अधिक विकिरण वाले अपशिष्टों का विशेष उपचार संचयन एवं निपटारा किया जाता है। ख, पुराने बेकार जहाजों जहाज और ई अपशिष्ट। पुराने बेकार जहाज एक प्रकार के ठोस अपशिष्ट है जिसका उचित निपटारा आवश्यक है। विकासशील देशों में इसे तोड़कर धातु को अलग किया जाता है। इससे सीसा, मरकरी, पारा, एस्बेस्टस, टीन आदि पाए जाते हैं जो हानिकारक होते हैं। ऐसे कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक सामान जो मरम्मत के लायक नहीं रह जाते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक अपशिष्ट कहलाते हैं। ई अपशिष्ट को लैंडफिल्स में गाड़ दिया जाता है या जलाकर भस्म कर दिया जाता है। विकसित देशों में उत्सर्जित ई अपशिष्ट का आधे से अधिक भाग विकासशील देशों खासकर चीन, भारत तथा पाकिस्तान में निर्यात किया जाता है। इससे विकासशील देशों में इसकी समस्या बहुत बढ़ जाती है। इसमें इसमें मौजूद वैसे तत्व या धातु जिनका पुनःचक्रण किया जा सकता है हो, जैसे लोहा, निकेल, तांबा, चांदी एवं पुनःचक्रण कर पुनः उपयोग किया जाना चाहिए। इस प्रक्रिया में विकसित देशों की तरह वैज्ञानिक तरीकों का उपयोग करना चाहिए ताकि इससे जुड़े कमियों पर इनका हानिकारक प्रभाव कम से कम हो। ग नगरपालिका के ठोस अपशिष्ट, इसके अंतर्गत घरों, कार्यालयों, भंडारों, विद्यालयों आदि में रद्दी में फेंकी गई चीज़ें आदि हैं जो नगरपालिका द्वारा इकट्ठी की जाती हैं और उनका निपटारा किया जाता है। इससे इसमें आमतौर पर कागज़, खाद्य अपशिष्ट, कांच, धातु, रबर, चमड़ा, वस्त्र आदि होते हैं। इनको जलाने से अपशिष्ट के आयतन में कमी आती है। खुले में इसे फेंकने से यह चूहे और मक्खियों के लिए प्रजनन स्थल का कार्य करता है। इसका निपटारा सैनिटरी लैंडफिल्स के माध्यम से भी किया जाता है। इन लैंडफिल्स से रसायनों के रिसाव रिसाव का खतरा है, जिससे कि भौम जल संसाधन प्रदूषण हो जाते हैं। खासकर महानगरों में कचरा इतना अधिक होने लगता है कि यह स्थल भी भर जाते हैं। इन सब का मात्र एक हल है कि पर्यावरणीय मुद्दों के प्रति हम सभी को अधिक संवेदनशील होना चाहिए। प्रश्न नंबर दस, दिल्ली के वाहनों से होने वाले वायु प्रदूषण को कम करने के लिए क्या प्रयास किए गए? क्या दिल्ली में वायु की गुणवत्ता में सुधार हुआ? उत्तर, वाहनों की संख्या काफ़ी अधिक होने के कारण दिल्ली में वायु प्रदूषण का स्तर देश में सबसे अधिक है। दिल्ली में वाहनों से होने वाले वायु प्रदूषण को कम करने के लिए निम्नलिखित प्रयास किए गए। नंबर एक, सभी सर, सरकारी वाहनों यानी बसों में डीजल के स्थान पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी का प्रयोग किया जाए। नंबर दो, वर्ष 2002 के अंत तक दिल्ली की सभी बसों को सीएनजी में परिवर्तित कर दिया जाए। नंबर तीन, पुरानी गाड़ियों की धीरे धीरे हटा लिया जाए। नंबर चार, सीसा रहित पेट्रोल या डीजल का प्रयोग किया जाए। नंबर पाँच, कम गंधक सल्फर युक्त पेट्रोल या डीजल का प्रयोग किया जाए। नंबर छः, वाहनों में उत्प्रेरक परिवर्तकों का प्रयोग किया जाए। नंबर सात, वाहनों के लिए ब्यूर न्यूरो यूरो सेकेंड मानक अनिवार्य कर दिया जाए। दिल्ली के लिए दिल्ली में किए गए इन प्रयासों के कारण वायु की गुणवत्ता में काफ़ी सुधार हुआ है। इस हुआ है। एक आकलन के अनुसार सन उन्नीस सौ सत्तानवे से 2005 ईस्वी तक दिल्ली में सीओ और एसओ टू के स्तर में काफ़ी गिरावट आई है। प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्नलिखित के बारे में संक्षेप में चर्चा करें। क ग्रीन हाउस गैस, ख उत्प्रेरक परिवर्तक, ग परावैगनी बी। उत्तर क ग्रीन हाउस गैसें।
कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, जलवाष्प, नाइट्रो ऑक्साइड तथा क्लोरोफ्लोरोकार्बन को ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। ग्रीन हाउस गैसों के स्तर में वृद्धि के कारण पृथ्वी की सतह का ताप काफ़ी बढ़ जाता है, जिसके कारण विश्वव्यापी उष्णता होती है। इन गैसों के कारण ही ग्रीन हाउस प्रभाव पड़ते हैं। ग्रीन हाउस प्रभाव प्राकृतिक रूप से होने वाली परिघटना है, जिसके कारण पृथ्वी की सतह और वायुमंडल गर्म हो जाता है। पृथ्वी का तापमान सीमा से अधिक बढ़ने पर ध्रुवीय हिमटोप के पिघलने से समुद्र का स्तर बढ़ने तथा बाढ़ आने की संभावना बढ़ जाती है। आने वाली शताब्दी में पृथ्वी का तापमान जीरो दशमलव छः डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा। औद्योगिक विकास, जनसंख्या वृद्धि एवं वृक्षों की निरंतर हो रही कमी से वायुमंडल में सी ओ टू की मात्रा जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत से बढ़कर जीरो दशमलव जीरो चार प्रतिशत हो गई है। अगर यही क्रम जारी रहता है तो बहुत सारे द्वीप एवं समुद्री तटों पर बस बसे शहर समुद्र में समा जाएंगे। ख उत्प्रेरक परिवर्तन परिवर्तक, इसमें कीमती धातु प्लेटिनम, प्लेडियम और रोडियम लगे होते हैं जो उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। यह परिवर्तन स्वचालित वाहनों में लगे होते हैं जो विषैली गैसों के उत्सर्जन को कम करते हैं। जैसे ही निर्वात उत्प्रेरक परिवर्तक हो परिवर्तक से होकर गुजरता है, अग्ध हाइड्रोकार्बन डाइऑक्साइड और जल में बदल जाता है तथा कार्बन मोनोऑक्साइड एवं नाइट्रिक ऑक्साइड क्रमशः कार्बन डाइऑक्साइड एवं नाइट्रोजन गैस में परिवर्तित हो जाता है। उत्प्रेरक परिवर्तक युक्त मोटर वाहनों में सीसा रहित पेट्रोल का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि सीसा युक्त पेट्रोल उत्प्रेरक को अक्रिय कर देता है। ग पराबैंगनी बी, यह डीएनए को क्षतिग्रस्त करता है और उत्प्रे उत्परिवर्तन को बढ़ाता है। इससे कोशिकाएं क्षतिग्रस्त हो जाती हैं और विविध प्रकार के त्वचा कैंसर उत्पन्न होते हैं। हमारे आँख का स्वच्छमंडल कॉर्निया यूवीबी विकिरण का अवशोषण करता है। इसकी उच्च मात्रा के कारण कॉर्निया का शोथ हो जाता है, जिसे हिम अंधता, मोतियाबिंद आदि कहा जाता है। इस प्रकार पराबैंगनी विकिरणें सजीवों के लिए बेहद हानिकारक हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.